हेलो एवरीवन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है main features of early medieval economy. Early medieval जो टर्म है वो एंशिएंट एंड मेडुअल पीरियड के बीच का जो काल है, यानी प्राचीन और मध्यकाल के बीच का जो समय है, उसके लिए अर्ली मेडुअल शब्द का प्रयोग किया जाता है बेसिकली। और और इतिहासकारों में इस बात को लेके बहुत ही ज़्यादा मतभेद है। अर्ली मिडल पीरियड की सोसाइटी, पॉलिटी, इकॉनमी को लेके बहुत ही ज़्यादा हमें मतभेद दिखलाई देते हैं। इसके अतिरिक्त जो हिस्टोरियन है इस काल को क्राइसिस का काल भी कहते हैं। जैसे कि वो उनका कहना है कि इस काल में हमें नगरों में पतन मुख्य रूप से दिखलाई देता है और जो कि मुख्य रूप से जो है गजनवी और गौरी के मोहम्मद गौरी के आक्रमण के फलस्वरूप ऐसा हुआ था। इसके अतिरिक्त फ्यूडलिज्म जो है इस काल की एक महत्वपूर्ण विशेषता के रूप में दिखलाई देती है, यानी जिसे जमींदारी प्रथा बोलते हैं, वो एक महत्वपूर्ण व्यवस्था के रूप में हमें दिखलाई देती हैं। एंड अर्बन सेंटर जो थे वहाँ पे उनका हमें पतन दिखलाई देता है और मनी इकॉनमी में भी हमें पतन दिखलाई देता है। ये सारे के सारे जो थ्योरीज है ये जो मार्क्सवादी इतिहासकार हैं और उनकी ये मत है। उनका ये कहना है कि जो ये जो अर्बन डिके का जो प्रोसेस था वो नॉर्थ इंडिया के साथ साथ साउथ इंडिया में भी हमें दिखलाई देता है। इसके अतिरिक्त उनका ये भी कहना है कि इस काल में मुख्य रूप से फॉर्मेशन इस स्मॉल स्टेट्स के फॉर्मेशन हो रहे थे और रीजनल लेवल पर यानी क्षेत्रीय जो राज्य थे उनकी उनमें वृद्धि हो रही थी, ये हमें दिखलाई देता है। बहुत सारे इतिहासकारों का ऐसा मानना है कि अर्ली मिडल पीरियड को हम अर्बन डीके ना करके, नगरों का पतन ना करके अर्बन चेंज के रूप में हम मान सकते हैं। इस काल में हमें बहुत सारे नए राजवंशों को या राजवंशों यानी कि राज्यों के बारे में सूचनाएं हमें दिखलाई देती हैं, जैसे कि चोल, चालुक्य, राष्ट्रकूट, प्रतिहार, पल्लव, चालुक्य, पाल, पांड्य, होसल, चेदी। कश्मीर में भी हमें बहुत सारे नए राज्यों के बारे में सूचनाएं दिखला देती हैं। इवन सिंध का जो क्षेत्र है वहाँ भी हमें कुछ नए राजवंशों के बारे में सूचनाएं दिखलाई देती हैं। इसके अतिरिक्त हमें और अन्य छोटे-छोटे राजवंशों के बारे में भी हमें अनेकों सूचनाएं हमें दिखलाई देती हैं। और इस काल में जो एक अन्य विशेषता दिखलाई देती है, रूरल इकॉनमी जो है उसका हमें आ, महत्वपूर्ण रोल हमें दिखलाई देता है। एंड तीसरी जो महत्वपूर्ण विशेषता हमें दिखलाई देती है इस काल की वो है ब्राह्मणों को दिया जाने वाला लैंड ग्रांट, यानी जो भूमिदान हो रही थी ब्राह्मणों को, एक महत्वपूर्ण विशेषता इस काल की है। और ज़्यादातर जो भूमिदान हो रहे थे वो आदिवासी क्षेत्रों में एवं जंगली क्षेत्रों में हो रहे थे, जिसके परिणाम स्वरूप इन क्षेत्रों में हमें नए क्षेत्र जो है वो कृषि के लिए हमें प्राप्त होते हैं। और इस काल में हमें ऐसे अनेकों ग्रंथों की रचना दिखलाई देती है जिस जिनमें कृषि आधारित ग्रंथों ग्रंथ महत्वपूर्ण है। एग्रीकल्चर में हमें बहुत सारे इम्प्रूवमेंट दिखलाई देते हैं एंड uh, मौसम से संबंधित जानकारियों में भी अनेकों हमें uh, प्रयोग दिख होते हैं। इस मैप में आप uh, जो कि भारतीय उपमहाद्वीप का मैप है और गुप्तों के पतन के पश्चात आप देख सकते हैं कि भा, संपूर्ण भारतीय उपमहाद्वीप जो है अनेक छोटे छोटे राजवंशों में जो है विभाजित है, जिसको आप आसानी से देख सकते हैं। जो सेकंड मैप है ये 1200 एडी का मैप है और आप ये देख सकते हैं कि जो 1200 एडी तक जो है उत्तर भारत के अधिकांश हिस्सों में गौरी सल्तनत का राज्य दिखलाई देता है। इसके अतिरिक्त जो है मालवा और गुजरात के क्षेत्रों में हमें हमें परमार सोलंकी दिखलाई देता है। दक्षिण भारत में हमें अनेक छोटे छोटे राज्यों के बारे में हमें सूचनाएं दिखलाई देती हैं। और ये दक्षिण भारत का मैप है जहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऐसे अनेक नए क्षेत्रों में हमें रीजनल जो पावर दिखलाई देती हैं, चाहे वो पांड्य हो, चेर हो, चोल, पल्लव, कदम्ब, सैलहा, राष्ट्रकूट, काकतीय एंड ईस्टर्न चालुक्य जिन्हें कहते गंग, होसल, यादवाज, कलचुरी इत्यादि। इस काल की जो सबसे प्रमुख विशेषता के रूप में हमें दिखलाई देती है वो है रॉयल लैंड ग्रांट, यानी राजकीय भूमिदान जो है सबसे प्रमुख विशेषता दिखलाई देती है, जो कि 600 से लेकर 1200 ईस्वी में अपने चरम पर हमें दिखलाई देती है। और ब्रह्मदेय एक शब्द आता है इस काल के अभिलेखों में एक शब्द आता है ब्रह्मदेय, जिसका अर्थ होता है ऐसी भूमि जो कि ब्राह्मणों को दान दी जाती थी और वो सभी प्रकार के करों से जो है मुक्त होती थी। इस प्रकार के भूमि को ब्रह्मदेय कहा जाता था। ब्रह्मदेय का जो जो करने का जो तात्पर्य था वो पूर्ण रूप से राजनैतिक हमें दिखलाई देता है। और इस काल में जो ब्राह्मण थे जिन्हें भूमिदान मिल रहा था, उनका जो सबसे प्रमुख जो रोल था वो ये था कि जो जो नए राजवंश स्टैब्लिश हो रहे थे, उनकी जीनियोलॉजी वंशावली को जो है मुख्य रूप से इपिक पुरानिक ट्रेडिशन के साथ जोड़ना और उन्हें, उनके राजवंश को और उन्हें जो है एक सम्मानित वर्ण व्यवस्था के अंदर लेके आना एक महत्वपूर्ण इनका रोल दिखलाई देता है। और यहाँ पे आप लोगों को याद दिलाना ये आवश्यक है कि जब हम राजपूत काल के बारे में, आप जब नॉर्थ इंडिया के राजपूतों के इतिहास को आप पढ़ते हैं तो आप देखते हैं कि अलग-अलग माइथोलॉजी, अलग-अलग हमें मिथकी ऐसे संदर्भ प्राप्त होते हैं जिनमें राजपूतों की उत्पत्ति को लेकर अनेक मत जो है प्रचलित दिखलाई देते हैं और कहीं ना कहीं सभी राजपूत जो है अपने आप को आ, अपने आप को पौराणिक ट्रेडिशन से जो है जोड़ते हुए दिखलाई दे। तो ये जो पॉलिटिकल सिनेरियो जो था वो हमें उसमें सबसे महत्वपूर्ण जो भूमिका थी वो लैंड ग्रांट जो किए जा रहे थे राजाओं के द्वारा ब्राह्मणों को, उसकी एक महत्वपूर्ण जो है भूमिका हमें देती। इसके अतिरिक्त जो रॉयल लैंड ग्रांट हो रहे थे वो हमें पूर्ण सिक्स हंड्रेड टू ट्वेल्व हंड्रेड में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण दिखलाई देते हैं। इसके अतिरिक्त जो है डोनेशन जो है हमें मंदिरों में को भी लैंड ग्रांट यानी भूमि दान करने के हमें साक्ष्य प्राप्त होते हैं। इसके साथ ही साथ हमें मिलिट्री ऑफिसर्स को भी जो है लैंड ग्रांट करने के साक्ष्य हमें दिखलाई देते हैं। इस काल में एक अन्य महत्वपूर्ण परिवर्तन हमें दिखलाई देते हैं। ब्राह्मणों के माइग्रेशन से संबंधित हमें सूचनाएं प्राप्त होती हैं और ब्राह्मण जो है मध्य देश यानी कि जो गंगा का जो क्षेत्र है उसको छोड़कर महाराष्ट्र, बंगाल, मध्य प्रदेश एवं उड़ीसा तथा दक्षिण भारत के अनेक क्षेत्रों में जो है वो माइग्रेट करते हुए दिखलाई देते हैं। ये माइग्रेशन हमें एट सेंचुरी एडी में दिखलाई देता है तथा उसमें जो है हमें अनेक कैटेगरी कैटेगरी डिवीजन जो है हमें टेंथ सेंचुरी एडी तक दिखलाई देने लगते हैं, जिसे दो प्रमुख डिवीजन महत्वपूर्ण माने गए हैं। एक है पंचगौड़ जो कि नॉर्दर्न ग्रुप के ब्राह्मणों का समूह था एंड दूसरा है पंचद्रविड़ जो कि दक्षिण भारत के जो द्रविड़ देश के ब्राह्मणों का समूह है। पंचगौड़ के अंतर्गत सारस्वत, गौड़, कानिकोज, मिथ, मिथिला और उत्कल के ब्राह्मण आते थे एंड पंचद्रविड़ के अंतर्गत जो है मुख्य रूप से गुर्जराज, महाराष्ट्रीय एंड कर्नाटक, त्रैलिंग एंड द्रविड़ ब्राह्मण जो है। बी डी चट्टोपाध्याय का ऐसा मानना है कि इस काल में जो है स्टेट की फॉर्मेशन के कारण जो है जो ट्राइबल्स एरिया थे वहाँ पर हमें बहुत सारे परिवर्तन होते हुए दिखलाई देते हैं, यानी जो लोकल स्टेट फॉर्मेशन के कारण जो है हमें ट्राइबल एरिया में अनेकों परिवर्तन होते हुए दिखलाई देते हैं और इसका प्रभाव जो है जो ट्राइबल्स एरियाज थे उनके ऊपर भी पड़ता है। मुख्य रूप से उनका प्रभाव जो है कास्ट के ऊपर हमें पड़ता हुआ दिखलाई देता है ट्राइबल्स एरिया में, और कृषि में भी एग्रीकल्चर के द्वारा कृषि में भी हमें प्लाव के प्रयोग के हमें साक्ष्य दिखलाई देते हैं। इसके अतिरिक्त जो है आ, कुछ ऐसे भी ट्राइबल्स थे जो कि कास्ट सिस्टम में जिन्हें समाहित कर लिया गया और कुछ ऐसे जनजातियाँ थी जो कि आउट ऑफ कास्ट उनको रखा गया या अनटचेबल यानी कि अछूत जिन्हें माना गया। इसके अतिरिक्त हमें कुछ इस काल में अत्यधिक मात्रा में हो रहे लैंड ग्रांट को डॉक्यूमेंट करने के लिए भी हमें एक अधिकारियों के बारे में सूचनाएं प्राप्त होती हैं, जिसको स्क्राइब्स कहा जाता था यानी कायस्थ कहा जाता था, जो आगे चलकर जो है एक जाति के रूप में जो है कन्वर्ट होते हुए दिखलाई देते हैं। इसके अतिरिक्त ब्राह्मणों को ट्राइबल क्षेत्रों में दी जाने वाली लैंड ग्रांट के परिणाम स्वरूप हमें रिलीजन में भी बहुत सारे हमें एसिमिलेटिव नेचर दिखलाई देता है और इसका सबसे अच्छा उदाहरण है जगन्नाथ, जो कि उड़ीसा के सबसे प्रमुख देवता माने जाते हैं। एक वो ट्राइबल डाइटी थे जिनका ब्राह्मणाइजेशन जो है हमें होता हुआ दिखलाई देता है। इसके अतिरिक्त इस काल में अनेकों ऐसे ग्रंथों की रचना हुई जिन जिनका प्रमुख उद्देश्य कृषि को बढ़ावा देना था, जिसमें सबसे प्रमुख है कृषि परावर। इस ग्रंथ की रचना बंगाल में हुई थी, लग, पराशर ने इसे लिखा था और इसमें मुख्य रूप से एग्रीकल्चर के प्रोसेसेस, उसके सोइंग प्रोसेस, सीजन और विंड डायरेक्शन और रेनफॉल से संबंधित अनेकों सूचनाएं हमें दिखलाई देती हैं। इसके अतिरिक्त जो है राज सौराष्ट्र कच्छ में मुख्य रूप से और राजस्थान में मुख्य रूप से जो इरिगेशन को डेवलप करने की हमें एक्सपेंड के साथ हैं। टेम्पल इकोनॉमी इस काल की एक प्रमुख विशेषता के रूप में हमें दिखलाई देती है। टेम्पल इकोनॉमी जो है इस काल की सबसे प्रमुख विशेषता के रूप में हमें दिखलाई देती है और इस टेम्पल जो है इस काल में बैंक के रूप में कार्य करते हैं, जिसमें मुख्य रूप से जो है कैश डिपॉजिट किया जाता है, cash, money, jewellery, precious stone and bar of gold जो है डिपॉजिट किया जाता था। और आ, मंदिर जो है इस समय एक इस छोटे शहर के रूप में हो गए थे, जिसमें अत्यधिक मात्रा में उसमें स्टाफ होते थे जो कि मंदिर की पूरी के पूरी संचालन करने में सहयोग करते थे। और मंदिरों में हमें इस बात के भी साक्ष्य प्राप्त होते हैं कि जो गिल्ड्स थे वो भी यहाँ पर इंटरेस्ट लेते थे और उनके मेंटेनेंस को देखते थे। इसके अतिरिक्त राजा अपने धन को वहाँ पर संग्रह करता था और कभी-कभी हमें ऐसे साक्ष्य भी मिले कि राजा जो है क्राइसिस में जो है मंदिरों से उधार भी लेता हुआ दिखलाई देता है। एंड टेंपल मैनेजमेंट कमेटी के बारे में हमें सूचना प्राप्त होती है। टेंपल मैनेजमेंट कमेटी का जो अध्यक्ष होता था, कमेटी होती थी वो गोष्ठी कहलाती थी और उसका जो अध्यक्ष होता था वो गोष्ठी का। Urban process, early medieval period के अर्बन प्रोसेस संबंधित अनेकों हमें थ्योरीज दिखलाई देती हैं, जिसमें सबसे प्रमुख ये है कि ये जो काल है वो decline of cities, urban craft, trade and money, ये एक सबसे प्रमुख जो हाइपोथेसिस जो है मानी गई है, जिसमें सबसे प्रमुख है आर एस शर्मा जैसे मार्क्सवादी इतिहासकार जो है सबसे प्रमुख रूप से इसकी बात करते हैं। और उनका ऐसा मानना है कि इस काल में जो है हमें माइग्रेशन दिखलाई देता है एंड टैक्स पेयर में कमी दिखलाई देती है, विलेजेस की संख्या बढ़ती हुई दिखलाई देती है। ये सारी बातों को वो जो है आर एस शर्मा अपने स्टेटमेंट में देते हैं। एंड स्वांगजुआंग के अनुसार जो है कौशाम्बी, श्रावस्ती, वैशाली, कपिलवस्तु, पाटलिपुत्रा जैसे जो सिटीज हैं उनमें हमें पतन दिखलाई देता है, बट किंतु हमें नए नगरों के बारे में भी हमें सूचनाएं प्राप्त होती है, जैसे थानेश्वर, वाराणसी, कान्यकुब्ज, कांची, तंजौर, मदुरई। Early medieval period में हमें दक्षिण भारत में सबसे प्रमुख रूप से जो है अर्बन ग्रोथ हमें दिखलाई देता है और ऐसे अनेकों नए नगरों के बारे में हमें सूचनाएं प्राप्त होती हैं जो कि पॉलिटिकल सेंटर भी थे, सेंटर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग भी थे, ट्रेड एंड कॉमर्स के भी सेंटर थे, एंड सेरेमोनियल सेंटर के रूप में भी हमें दिखलाई देते हैं, जिसमें सबसे प्रमुख है जो है पल्लव एंड चोलों के काल में हमें बढ़ोतरी होती दिखलाई दी, जैसे कांचीपुरम, तंजौर, गंगईकोंड चोलपुरम, कुड कुडमुक्कू एंड पल्लेरा पल्लेराई एंड मदुरई सबसे प्रमुख शहर के रूप में हमें दिखलाई देते हैं। इसके अतिरिक्त जो है हमें इस काल में दक्षिण भारत में जो है हमें शहरों, राजाओं एवं मंदिरों के बीच एक क्लोज कनेक्शन भी दिखलाई देता है। और जो जो तंजौर का एंड गंगई चोलपुरम का जो मंदिर है वो इसी बात की ओर इंगित करता है, राजनीतिक और धार्मिक जो है कनेक्शन की ओर है।
इस मैप में आप ये आ, आ, देख सकते हैं कि चोल काल में जो है हमें अनेकों दक्षिण भारत में मुख्य रूप से तमिलनाडु, केरल के क्षेत्रों में हमें अनेकों नए सेंटर्स के बारे में सूचनाएं प्राप्त होती हैं। यहाँ पे आप रॉयल सेंटर्स के बारे में देख सकते हैं, Brahmadev, Nagaram, craft centre, merchant, bondage port, coastal towns. हमें अनेकों ऐसे नगरों के बारे में सूचनाएं प्राप्त होती हैं जो कि न्यूली एस्टेब्लिश होते हैं। सारी बातें ये एस्टेब्लिश करती हैं कि अर्ली मेडिवल पीरियड में हमें अर्बन डीके नहीं, अर्बन जो प्रोसेस था उसमें हमें परिवर्तन दिखलाई देती है, बट नगरों का पतन नहीं हो रहा था और नए नगरों के एस्टेब्लिशमेंट जो है इस काल में हो रही थी। इस मंदिर ये तंजौर का बृहदेश्वर टेम्पल है जो कि राजराज के द्वारा बनवाया गया था और ये चोल चोल राज परिवार और चोल राज का एक महत्वपूर्ण जो है एक संरचना मानी जाती है। और ये जो मंदिर है वो है बृहदेश्वर टेम्पल ऑफ गंगईकोंड चोलपुरम जो कि राजेंद्र प्रथम के द्वारा बनवाया गया था। ये दोनों के दोनों मंदिर जो है चोलों की शक्ति, उनके वैभव का प्रतीक माने जाते हैं। इसके अतिरिक्त मदुरई और कांचीपुरम जो है एक महत्वपूर्ण राजनीतिक केंद्र के साथ साथ जो है महत्वपूर्ण मैन्युफैक्चरिंग सेंटर के रूप में इस्टेब्लिश हो गए थे। इसके अतिरिक्त यहाँ पर हमें रिलीजियस एक्टिविटीज़ भी दिखलाई देती हैं। कांचीपुरम जो है एक महत्वपूर्ण वीविंग सेंटर के रूप में हमें दिखलाई देता है और ये मुख्य रूप से दक्षिण भारत के प्रमुख जो है बंदरगाहों से जो है जुड़ा हुआ था। इसके अतिरिक्त जो कांचीपुरम है वो महत्वपूर्ण सांस्कृतिक केंद्र के रूप में भी हमें दिखलाई देता है। बुद्धिज्म, जैनिज्म, वैष्णविज्म और शैविज्म के केंद्र के रूप में भी हमें दिखलाई देता है। एंड पल्लव काल में हमें मामल्लपुरम, जिसे मॉडर्न नेम महाबलीपुरम है, एक महत्वपूर्ण सेंटर के रूप में, पोर्ट के रूप में हमें दिखलाई देता है। और यहाँ पर अनेकों हमें पल्लवों के काल में बने हुए ऐसे अनेकों आर्क बिल्डिंग्स, मॉन्यूमेंट्स हमें दिखलाई देते हैं जो उनकी वैभव करती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं रथ टेम्पल ऑफ महाबलीपुरम और ये एक फेमस मंदिर है पल्लव काल का, जिसे सोर टेम्पल कहा जाता है। ये भी महाबलीपुरम में, और महाबलीपुरम एक फेमस पोर्ट था जिसके बारे में विवरण जो है वेन सॉन्ग भी अपने ट्रैवल अकाउंट में करते हैं। ट्रेड एंड कॉमर्स, इस काल में जो मुख्य रूप से ट्रेडर्स थे वो भारतीय उपमहाद्वीप के, उनका इंटरेक्शन जो है अफ्रीका, यूरोप के साथ साथ एशिया के विभिन्न क्षेत्रों के साथ इनका जो है व्यापार हो रहा था। और सेवेंथ सेंचुरी ऑनवर्ड जो है अरबों का जो है रोल जो है मुख्य रूप से हमें उत्तरी अफ्रीका, भूमध्य सागर, सेंट्रल एशिया और सिंध में इनका वर्चस्व हमें दिखलाई देता है। इसके अतिरिक्त जो है अरबों का जो अरब जो है हिंद हिंद महासागर में एक महत्वपूर्ण जो है रोल जो है अदा करने लगते हैं। मुख्य रूप से भारत और रोम के बीच होने वाले व्यापार में उनका रोल जो है बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। इससे संबंधित सूचनाएँ हमें अनेकों ऐसे ग्रंथों से भी हमें प्राप्त होती हैं कि प्राप्त होती हैं। एंड इसके अतिरिक्त भारत का जो समुद्री व्यापार था वो चीन के साथ साथ साउथ ईस्ट एशिया, श्रीलंका इत्यादि देशों के साथ भी बहुत ही अत्यधिक मात्रा में जो है हो। भारत का भारत का जो व्यापार था मुख्य रूप से हमें इस काल में जो है साउथ ईस्ट एशिया के साथ और चीन के साथ जो है ग्रो करता हुआ दिखलाई देता है। और भारत और चीन के बीच होने वाले व्यापार को हम दो भागों में विभाजित कर सकते हैं। प्रथम जो पीरियड है वो सेवन टू नाइन सेंचुरी का है, जिसमें हमें continuation of earlier demand for Buddhist rituals item दिखलाई दे की डिमांड हमें दिखलाई देती है। नाइन टू टेन सेंचुरी के बीच जो है हमें हमें जो है सॉरी थ्री फेजेज में डिवाइड किया गया है। पहला है सेवन टू नाइन सेंचुरी, दूसरा है nine to ten century and तीसरा है टेंथ सेंचुरी एडी के बाद के जो भी दिखलाई देते हैं। इसके लिए वेनसोंग का वेनसोंग का ऐसा मानना है, कहना है कि सिल्क जो कि चाइनीज सिल्क थी उसकी भारतीयों में बहुत ही ज़्यादा डिमांड थी और संस्कृत में हमें सिल्क को सिल्क के लिए एक नए शब्द का प्रयोग हमें दिखलाई देता है कौशे, और दक्षिण भारत में सिल्क को चिनांसुक कहा जाता था। ये ट्रेवल रूट है वेनसोंग का और ये रेड लाइन आपको ये दिखाता है कि इसी मार्ग से होते हुए वेनसोंग जो है भारत में आए थे और भारत संपूर्ण भारत की यात्रा करने के पश्चात वो इस इन्हीं व्यापारिक मार्गों की सहायता से जो है वो वापस जो है अपने देश जो है वापस लौटे थे। और वेनसोंग ने जिस मार्ग का प्रयोग किया था, ये ये जो मार्ग है ये व्यापारिक मार्ग था। व्यापारियों के साथ उन्होंने अपनी यात्रा को जो है पूर्ण किया। इस काल में हमें अनेकों प्रमुख बंदरगाहों के बारे में सूचनाएं प्राप्त होती है। पल्लवों के काल में जो है नागापट्टनम जो है एक महाबलीपुरम जो है एक महत्वपूर्ण पोर्ट के रूप में डेवलप हुआ था। नागापट्टनम जो है चोल काल में एक महत्वपूर्ण पोर्ट के रूप में डेवलप होता दिखलाई देता है। कावेरीपट्टनम जो है भी एक महत्वपूर्ण समुद्री बंदरगाह था। इसके अतिरिक्त क्विलान, जिसको मॉडर्न नेम जिसका कोल्लम है, ये भी एक महत्वपूर्ण पोर्ट समुद्री बंदरगाह था। इसके अतिरिक्त चोल शासकों ने व्यापार को बढ़ावा देने के लिए अनेकों ऐसे प्रयास करते हुए दिखलाई देते हैं और उनके द्वारा जो है व्यापारियों के लिए, समुद्री व्यापारियों के लिए जो है प्रोटेक्टेड नगरों के निर्माण के भी सूचनाएँ हमें दिखलाई देती हैं। एवं एवं चोल शासकों ने व्यापार को बढ़ावा देने के लिए अनेकों ऐसे मिलिट्री एक्सपेडिशन, जिसमें सब प्रमुख है नवल मिलिट्री एक्सपेडिशन, नौसैनिक अभियान उन्होंने किया था, मुख्य रूप से श्रीलंका तथा दक्षिण पूर्व एशियाई देशों में एवं मालदीव और हिंद महासागर में अनेकों उनके द्वारा मिलिट्री कैंपेन किए गए थे और ये सभी के सभी प्रयास जो है अपने व्यापार को सुरक्षित करने के लिए, स्पेशली चीन से होने वाले व्यापार को सुरक्षित रखने के लिए जा रहा था। इस मैप में आप आसानी से देख सकते हैं कि पूरा का पूरा ये जो नीला क्षेत्र है ये डायरेक्ट प्रभाव में, चोलों के डायरेक्ट प्रभाव में था और ये जो पिंक आप देख रहे हैं ये चोल राजवंश का प्रभाव दिखलाते दिखलाई देता है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि चोल प्रथम भारत की वो प्रथम डायनेस्टी है, फर्स्ट डायनेस्टी है जो कि इंडियन ओशन इंडियन ओशन के ऊपर शासन कर रही थी। यानी संपूर्ण भारतीय, संपूर्ण हिंद महासागर के ऊपर जो है चोलों का शासन हमें दिखलाई देता है। इनका प्रभाव जो है श्रीलंका, मालदीव, अंडमान निकोबार, साउथ ईस्ट एशिया के देशों तक इनका प्रभाव हमें दिखलाई देता है और मुख्य रूप से ये सारा का सारा नौसैनिक अभियान चीन के साथ होने वाले उनके व्यापार को सुरक्षित रखने के लिए किया गया था। चोलों के पश्चात हमें गिल्ड के जो है और ज़्यादा स्वतंत्र होने की सूचनाएँ हमें प्राप्त होती हैं और और, और वो जो है राजाओं के ऊपर हम उनकी निर्भर निर्भरता हमें कम होते हुए दिखलाई देती है। इसमें आप चोल शासकों के द्वारा जारी किए गए गोल्ड कॉइन्स को देख सकते हैं और चोल गोल्ड कॉइन्स जो है उनको कलंजू कहा जाता था। एंड जॉन एस डेल का ऐसा मानना है कि अर्ली मिडल पीरियड में भारत में जो है हमें फिनेंशियल क्राइसिस हमें नहीं दिखलाई देती है। उनका ऐसा मानना है कि इस काल में हमें ज़रूर सिक्कों की कम मात्रा हमें दिखलाई देती है और उनके एस्थेटिक क्वालिटी एस्थेटिक क्वालिटी में हमें पतन दिखलाई देता है तथा उनकी संख्या में हमें कमी दिखलाई देती है आ, संख्या में कमी दिखलाई दे, देती है। और इसका जो सबसे प्रमुख कारण वो कहते हैं वो इनका ये मानना था कि अफगानिस्तान से आयात होने वाले चांदी की कमी की वजह से 1000 एडी के आसपास जो है हमें उसमें उनके चांदी के सिक्कों में हमें कमी दिखलाई देती है।
सबसे प्रमुख आइटम ऑफ एक्सपोर्ट, भारत से एक्सपोर्ट होने वाले जो गुड्स की बात करें तो उसमें सबसे प्रमुख है luxurious goods, as well as food grains, pulses, salt, oil, ghee, coconut, betel leaf, areca nut, spices, textile, pottery, animal, sandalwood, fragrance and ivory, pearl, precious and semi-precious stones, diamond, leather, medicine plants, Indian iron and steels, dyes, sugar cane सबसे महत्वपूर्ण हमें दिखलाई देते जिनका भारतीय जो है निर्यात करते थे। इसके अतिरिक्त हमें अरबों अरब एवं पारसियों के द्वारा भारत के कोस्टल जो क्षेत्र हैं, कोंकण, गुजरात, मालाबार कोस्ट में हमें उनकी अनेकों उनके सेटलमेंट के भी साक्ष्य में दिखलाई देते हैं। जो ज्यूइश जो थे, यहूदी थे, वो जो है मालाबार एरिया में उनके कॉलोनियों के बारे में।
सूचनाएँ प्राप्त होती हैं।
कंक्लूडिंग रिमार्क की बात करें तो अर्ली मिडिल पीरियड में हमें मुख्य रूप से अर्ली मिडिल पीरियड में हमें मुख्य रूप से जो है एक्सपेंशन ऑफ स्टेट्स हमें दिखलाई देता है। इन संपूर्ण भारतीय उपमहाद्वीप पे हमें नए नए राज्यों के बारे में सूचनाएं दिखलाई देती हैं। लैंड ग्रांट्स जो कि ब्राह्मणों को दिया जा रहा है तो उसका सबसे महत्वपूर्ण जो रोल था वो हमें राजनीति के साथ साथ जो है हमें एग्रीकल्चर पे हमें दिखलाई देता है। और एग्रेरियन सोसाइटी जो है इस काल में बहुत ही ज़्यादा एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हुए दिखलाई देती है। और भारत के विभिन्न क्षेत्रों में, नए क्षेत्रों में हमें एग्रीकल्चर बेस्ड इकॉनमी और रूरल सेटलमेंट हमें दिखलाई देता है। इसके अलावा ये जो काल है वो अर्बन डीके का काल ना कह के हमें इसको इस प्रकार से कह सकते हैं कि हमें अर्बन जो प्रोसेस है हमें उनमें चेंजिंग दिखलाई देती है। और दक्षिण भारत में तो हमें नए नगरों और नए urban craft centre, cities, trade and guilds के बारे में आ, हमें अनेकों सूचनाएं हमें दिखलाई देती हैं। और भारत का जो सबसे महत्वपूर्ण व्यापारिक जो रिलेशनशिप था वो चीन तथा दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के साथ हमें इस काल में व्यापार में हमें वृद्धि होती दिखलाई देती है। और इस काल में मत जो मंदिर हैं वो बैंक के रूप में कार्य कर रहे थे और उनका एक महत्वपूर्ण जो रोल था अर्ली मिडिल पीरियड के इकॉनमी में, और वो सांस्कृतिक के साथ साथ राजनीतिक प्रतीक के रूप में भी हमें दिखलाई देते हैं। इस प्रकार से हम ये देखते हैं कि 600 से लेकर 1200 ईस्वी का जो ये काल है वो political, social, economical and culture दृष्टिकोण से हमें उसमें क्षेत्र विभेद दिखलाई देता है तथा हमें कुछ नए दिखलाई देते हैं। And thank you very much. और ये जो इमेज है ये खजुराहो के कंदरिया महादेव की है और ये भी संरचना अर्ली मेरवाड़ पीरियड से संबंधित है। और भारत में अनेकों सैकड़ों की संख्या में हमें चाहे गुजरात हो, मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो, दक्षिण भारत हो, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, बंगाल, उड़ीसा, कश्मीर, अनेकों ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पे हमें अर्ली मेरवाड़ पीरियड में बहुत ही खूबसूरत इमारतों के निर्माण से संबंधित सूचनाएं प्राप्त होती हैं, जो कि उस काल की वैभव और उनकी संबद्धता के प्रति में हमें दिखलाई देती हैं। Thank you very much.